ओम नमः शिवाय। हमारे हिंदू धर्म में समय समय पर कई प्रमुख पर्व मनाए जाते हैं। इन्हीं पर्वों में महाशिवरात्रि एक प्रमुख पर्व है। वैसे तो हिंदी कैलेंडर के अनुसार प्रत्येक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को शिवरात्रि के रूप में मनाया जाता है, परंतु फाल्गुन मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को महाशिवरात्रि के रूप में मनाया जाता है। अगर हम पौराणिक कथाओं की माने तो शिवरात्रि को मनाए जाने के दो प्रमुख कारण बताए जाते हैं। पहला कारण यह है कि फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को ही माता पार्वती व भगवान शिव का विवाह हुआ था और इस तिथि को ही माता पार्वती व भगवान शिव के महामिलन के उत्सव के रूप में मनाया जाता है। और भक्तों का यह भी मानना है कि इस दिन भगवान शिव की आराधना करने से वे शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं। एक मान्यता यह भी है कि उनके जिनके विवाह में अड़चने आ रही हों, वो अगर महाशिवरात्रि का व्रत रखें तो वे अड़चने दूर होती हैं। वहीं अगर इसके दूसरे प्रमुख कारण की बात करें तो महाशिवरात्रि के दिन ही महादेव अपने शिवलिंग के रूप में प्रकट हुए थे। तब सबसे पहले ब्रह्मा जी व विष्णु जी ने उनकी विधि पूर्वक पूर्व पूजा अर्चना की थी। इसी वजह से शिवलिंग की पूजा महाशिवरात्रि के दिन विशेष रूप से की जाती है। महाशिवरात्रि में भगवान शिव की पूजा में छह प्रमुख वस्तुओं का उपयोग किया जाता है। दूध, शहद, बेर या बेरपत्र, सिंदूर, फल या अनाज, दीपक व पान। वहीं तुलसी के पत्ते, हल्दी, चंपा व केतकी के फूलों के प्रयोग को वर्जित किया गया है।